Hello friends, welcome to trendline stocks. और देखिए ADANI ENTERPRISES के बारे में बात करने जा रहा हूं। यहां पर एक पॉजिटिव BREAKOUT आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ADANI के जितने भी, ADANI ग्रुप के जितने भी स्टॉक्स हैं, सब में अगर आप देखेंगे तो एक अपराइज मूवमेंट देखा जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से। एंड मोस्ट ऑफ द जो स्टॉक्स हैं उन्होंने ऑलरेडी बॉटम बना लिया है एंड उस बॉटम से वहां से रिवर्सल आता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप लेवल्स को मैनेज कर लें, अगर आप लेवल्स को समझ जाएं ADANI के स्टॉक्स में, तो मुझे लगता है कुछ एक स्टॉक्स ऐसे हैं ADANI के जो बहुत अच्छा प्रॉफिट आपको दे सकते हैं। आपको सिर्फ करना इतना है कि आप लेवल्स पे ध्यान दे के स्टॉप लॉस एंड TARGET के पीछे लगे रहें एंड प्रॉफिट जो है ऑटोमेटिकली वॉल्यूम्स आपको लाके देते रहेंगे। देखिए आपको मैं दिखा रहा हूं ADANI ENTERPRISES का ये डेली चार्ट है, बहुत ही अच्छा एंड बहुत स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन के साथ में ये BREAKOUT दिखा रहा है। आप देखिए यहां पर हाई बनाया था, पीक बनाया था तकरीबन 1717 रुपए पर। ये है सेवेंथ ऑफ जून 2021 की कैंडल। उसके बाद लगातार इस स्टॉक ने गिरावट दिखाई एंड एक जो फॉर्मेशन यहां पर हुई है इसको आप क्लियरली देखेंगे तो ये एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न की फॉर्मेशन है। और एक और चीज मैं आपको बता रहा हूं, देखिए ये BREAKOUT आया था, इन लेवल्स पर BREAKOUT आया था। कौन से लेवल्स हैं? 1330 के एंड 31 मई के बाद में। तो हम इस वाले चार्ट के बारे में डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, ये जो चार्ट है इसके बारे में डिस्कशन नहीं कर रहे, हम लोग बात कर रहे हैं जब BREAKOUT आ गया। ये BREAKOUT आने के बाद में एक नई ट्रैजेक्टरी के अंदर इसको आना था, लेकिन यहां पर रेजिस्टेंस फेस हुआ और ये स्टॉक नीचे की तरफ चल पड़ा, पूरा इसने एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाया। इसीलिए ये इस एरिया का, इस पूरे एरिया का ये बॉटम बन रहा है, ये लेवल्स बॉटम बन रहे हैं, यहां पर ये बॉटम बन रहा है। इससे हम लोग बॉटम नहीं कंपेयर करेंगे। कुछ लोग ये कहेंगे कि सर ये तो एक अपराइज आने के बाद में राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाया तो इसलिए इसका इतना बड़ा सिग्निफिकेंस नहीं है। सिग्निफिकेंस है, ये आपको समझना है कैसे। देखिए यहां पर एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न है, पहली चीज। सेकंड थिंग इज दैट कि ये जो लेवल है, एक लाइन में मार्क कर रहा हूं, देखिए यहां पर ये लाइन, इस लाइन के अबव एक BREAKOUT इसने दिखाया 31 अगस्त 2021 को। एंड लेवल्स कौन से हैं ये भी मैं मार्क कर देता हूं, 1566, 1566 के लेवल्स को इसने डिसाइसिवली क्रॉस किया एंड इनफैक्ट क्लोजिंग भी उसके ऊपर दी है, ठीक है ना। ये लेवल थे रेजिस्टेंस के, जो एक्चुअली में यहां पर एक बार रेजिस्टेंस फेस हुआ, दो बार रेजिस्टेंस फेस हुआ, उसके बाद तीसरी बार रेजिस्टेंस फेस हो चुका था इसको प्रीवियसली नियर टर्म में। अगर आप नियर पास्ट की बात करेंगे तो यहां पर तीन बार ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस हो चुका था, स्टॉक प्राइस बार बार इससे टकरा के नीचे आ रहा था। फाइनली 31 तारीख को इसने क्रॉस किया एंड जो क्लोजिंग दी वो दी है 1587 पर, इससे ऊपर क्लोजिंग दी है।
और एक पॉजिटिव BREAKOUT आने का एक बहुत अच्छा तरीका होता है, वो आपको समझना चाहिए कि जब भी कोई स्टॉक अपने रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक कर दे, उसके बाद में उसके अंदर एक रीटेस्ट आता है, यानी कि वो अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस को टेस्ट रीटेस्ट जरूर करता है। यानी कि ये जो लेवल्स हैं ये रीटेस्ट करा इसने, देखिए पिछले तीन दिन से रीटेस्ट कर रहा है, और यहां से टकराने के बाद ऊपर की तरफ अगर ये निकलता है तो इसी को हम लोग कहते हैं पॉजिटिव प्राइस एक्शन। ये देखिए यहां गया, फिर यहां से टकराया, फिर ऊपर निकल गया। तो कौन से लेवल इसने ब्रेक करे, यहां से तो सपोर्ट लिया, और ये जो पीक बनाया था ये लेवल्स इसने सपोर्ट, ये लेवल्स रेजिस्टेंस किसने ब्रेक कर दिए। तो इस पॉइंट पर भी आपको लेना बनता है, फ्रेश एडिशंस करना बनता है। एंड अगर ये रीटेस्ट कर रहा है इन लेवल से, इन सपोर्ट के लेवल से, तो भी आपको लेना बन जाता है। सेम सिचुएशन देखिए यहां पर टेस्ट करते हैं, यहां पर ये स्टॉक बहुत बड़ी तेजी के साथ में back to back green candles बनाई इसने, बहुत तेजी से यहां तक पहुंचा। यहां पहुंचने के बाद में नीचे आया और इसके बाद में ये सपोर्ट इसने लेना था। देखिए ये दो कैंडल्स जो यहां पर देख रहे हैं, ये यहां पर सपोर्ट ले रहा था। ये अगर यहां पर टेस्ट करके ऊपर की तरफ निकलता और ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाते तब एक पॉजिटिव प्राइस एक्शन की फॉर्मेशन होती, लेकिन हुआ इससे उल्टा, ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया एंड ये बेसिकली पॉजिटिव की जगह नेगेटिव प्राइस एक्शन बनाया इस स्टॉक ने। तो बहुत क्लियरली एविडेंट है कि यहां पर एक पॉजिटिव प्राइस एक्शन की फॉर्मेशन आती हुई दिखाई दे रही है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, देखिए एक बार मैं आपको ये स्क्रीन क्लियर करके दिखाता हूं कि रीटेस्ट कैसे कर रहा है ये। ये देखिए यहां पर ये ऊपर की तरफ गया, इसने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, ये मैंने अभी आपको मार्क करके दिखाया, फिर ये नीचे की तरफ आ रहा था। तीन दिन से लगातार कोशिश जारी है सेलर्स की, ये रेजिस्टेंस जो अब सपोर्ट का काम कर रहा है ये ब्रेक हो जाए और ये स्टॉक नीचे की तरफ आ जाए तो वो सेलिंग करना चालू करें। लेकिन प्रीवियस यानी कि लास्ट फ्राइडे की कैंडल आप देखिए, ये एग्जैक्टली एक छोटी सी हैंगिंग मैन कैंडल फॉर्मेशन दिखा रही है। हैंगिंग मैन कैंडल फॉर्मेशन या फिर इस आप इसको कह सकते हैं कि बेसिकली ये एक हैमर कैंडल की फॉर्मेशन है, जिसके अंदर क्लियरली पता चल रहा है कि सेलर्स का जो इंटेंशन था इसको नीचे लेके आने का, उसके अपोजिट बायर्स ने इसकी क्लोजिंग करवाई है, क्लोजिंग इसके ऊपर करवाई है, यानी कि डे लो पर इसकी क्लोजिंग नहीं हुई है, इसकी क्लोजिंग हुई है ऊपर की तरफ, और ये इसीलिए रीटेस्ट होता हुआ नजर आ रहा है। यानी कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में, आने वाले हफ्ते में मंडे के दिन आपको एक ग्रीन कैंडल की फॉर्मेशन होती हुई दिखाई दे सकती है। मेरे हिसाब से बहुत पॉजिटिव BREAKOUT है ये। फिर भी अगर आप कंफर्मेशन के बाद में बेसिकली ट्रेड लेना चाहते हैं तो मंडे का दिन भी आप स्किप कर सकते हैं, देख सकते हैं कि यहां पर एक ग्रीन कैंडल की फॉर्मेशन हो रही है या नहीं। जैसे ही ग्रीन कैंडल की फॉर्मेशन होती है तब आप ट्यूसडे ऑनवर्ड्स इसके अंदर ट्रेड ले सकते हैं।
ये वो की लेवल्स होंगे जिसको ब्रेक करता है अगर ऊपर की तरफ, तो आपको डेफिनेटली बड़े टारगेट्स की तरफ ये स्टॉक जाता हुआ दिखाई दे जाएगा। और ये जो लेवल है ये 1600 के, तो 1600 रुपए एक बार ब्रेक होते हैं तब इसके अंदर जो पहला TARGET बनता है विदाउट मच रेजिस्टेंस वो यही होगा जिसके प्रीवियस 52 वीक हाई थे जो कि 1717 रुपए के। तो 1717 रुपए तक जाने का वापस से इसने स्ट्रेंथ गेन कर ली है, ये आप ध्यान रखिएगा, वापस से स्ट्रेंथ आ गई है। एक ग्रीन कैंडल एंड 1600 के ऊपर ये निकलता है तो डेफिनेटली फिर आपको इसके अंदर सवा सौ रुपए की तेजी बहुत नियर टर्म में बहुत जल्दी से आती हुई दिखाई दे सकती है। तो इस स्टॉक को भी आपको अपने रडार पर रखना चाहिए। वैसे भी ADANI के जितने भी स्टॉक्स हैं उनके अंदर एक बहुत अच्छा एग्रेशन देखा जा रहा है, वापस से बायर्स का जो रुख है वो इस स्टॉक के ऊपर आ चुका है एंड धीरे धीरे ये स्टॉक जो है अपनी 2000 ऑनवर्ड्स की जर्नी चालू कर देगा। आपको ये सारी चीजें होती हुई दिखाई देंगी ऑलमोस्ट तीन महीने के अंदर, यानी कि आने वाले एक क्वार्टर के अंदर। तो एक बेस्ट टाइम है इस स्टॉक के अंदर पोजीशंस बनाने का। अब बात करते हैं स्टॉप लॉस की। देखिए अगर आप इन लेवल से बाइंग करते हैं 1566, आपको लगता है कि वाकई में जो पैटर्न है कन्विंसिंग पैटर्न है, यहीं पर हमें बाइंग कर लेना चाहिए, रिटेस्ट हो रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं, तो मैं समझता हूं आपको स्टॉप लॉस जो लगाना चाहिए वो कहीं तकरीबन इन लेवल्स के आसपास लगाना चाहिए, 1530 के आसपास, 1530 रुपए के आसपास का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए अगर आप एक शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हैं, क्योंकि फ्लक्चुएशंस बहुत तेजी से कई बार मार्केट्स में आते हैं और खासकर ऐसे स्टॉक में जो हाईली वोलेटाइल स्टॉक्स होते हैं, बीटा भी ज्यादा है इस स्टॉक का, इसलिए थोड़ा सा आपको जो स्टॉप लॉस लगाना है 1530 रुपए के आसपास का स्टॉप लॉस लगाइए और इस ट्रेड को, इस स्टॉक को इन लेवल से भी आप बाइंग कर सकते हैं। मैंने आपको की लेवल्स बता दिए हैं और इनफैक्ट TARGET भी बहुत ज्यादा अप्रोचेबल है इस बार ADANI ENTERPRISES के अंदर। ये overall trading setup Adani enterprises पर है एंड इस तरीके से आप इसके अंदर अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं। तो ओवरऑल इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो में नए स्टॉक के साथ। Till then thank you, bye bye.